हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम लोग जो चैप्टर पढ़ने वाले हैं और जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है what is democracy, why democracy. ये चैप्टर फर्स्ट है इकोनॉमिक, जो कि हम लोग कर सकते हैं political science का फर्स्ट चैप्टर, class 9 में हम लोग को पढ़ना है एनसीईआरटी बुक से। तो वैसे तो ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है, तो हम लोग को पढ़ना भी है, हम लोग पढ़ते हैं। यहाँ पे ओवरव्यू दिया गया है कि हम लोग क्या पढ़ेंगे पूरे चैप्टर में। तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि अपन what is democracy, what is what are its feature, democracy क्या है और इसके फीचर क्या है, और भी बहुत कुछ है, देख सकते हैं। और क्या करते हैं chapter build on a simple definition of democracy. हम लोग सिंपल definition पढ़ेंगे democracy का और Step by step हम लोग उसके टर्म को समझेंगे अच्छे से, है ना। और अहम है हम लोगों का कि हम लोग इसके फीचर को जान जाए। इस चैप्टर को पढ़ने के बाद हम लोग जो है वह सक्षम हो जाएंगे कि कौन democratic form of government है और कौन नॉन डेमोक्रेटिक है। हम लोग इस चैप्टर के अंतिम तक पूरा पढ़ लेंगे, तो अंतिम तक बने रहिए हमारे साथ। तो हम, मेरा नाम है आदित्य और हम मेरा यूट्यूब चैनल पर आने के लिए थैंक्स। तो स्टार्ट करते हैं। और मान के चलिए आपके पास बुक नहीं है तो मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां पे जाके बाई कर सकते हैं। आपको वहां पे 50% डिस्काउंट भी मिलेगा, तो वहां से बाई कर सकते हैं। कह रहा you have already read about different form of government. वैसे तो हम लोग जो है वह बहुत सारे गवर्नमेंट के बारे में पढ़े होंगे, एक जो डेमोक्रेटिक है, एक जो नॉन डेमोक्रेटिक है। और आप लोग चैप्टर पढ़े होंगे इससे पहले तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा, और आपको डाउट होगा इसलिए आप लोग आए हैं, तो पूरा लास्ट तक बने रहिए क्योंकि मैं पूरा अच्छे से बताने वाला हूँ। डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा, मैं लिंक दे दूंगा बुक का, ठीक ना। कह रहा democracy, अब है क्या democracy? अब यहाँ पे कुछ बच्चे हैं और एक teacher है, उसके बीच में कन्वर्जन होता है। तो ये कन्वर्जन हम लोग तो ऐसे तो हम लोग पढ़ेंगे नहीं, क्योंकि जो हम पढ़ना इम्पोर्टेंट है वो हम लोग पढ़ते हैं, वो आप लोग पढ़ सकते हैं। अब हम बात करते हैं democracy क्या है, ठीक ना। democracy क्या है, हम लोग जहाँ तक हम लोगों ने पढ़े हैं तो democracy is a form of government. यहाँ पे ये form of government in which ruler are elected by people. जैसा कि हम लोग पढ़े हैं, democracy एक ऐसा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जहाँ पे जो रूलर जो है ना वह लोगों के द्वारा चुना जाता है। हम लोग बस इतना सिंपल definition पढ़े हैं, इससे आगे हम लोग कुछ नहीं पढ़े।
लेकिन मान के चलो अब एक जगह है म्यांमार, जहाँ पे आर्मी का रूल चलता है और डिक्टेटर पिनोचेट्स रूल चलता है चिल में, एन कुमार्स रूल चलता है घाना में। ये लोग डेमोक्रेटिक नहीं है, क्योंकि ये लोग जो है इसको ना लोगों के द्वारा चूज नहीं किया गया है। मैं मैं इसका नोट्स भी बना रहा हूँ, तो मैं नोट्स भी दे दूँगा, अंत तक बने रहिए। अब उसके बाद फिर कह रहा है, अब कोई राजा है, जैसा कि नेपाल का था, सऊदी अरब का भी है भी, वो भी नॉन डेमोक्रेटिक है, क्योंकि अब वो लोग राजा इसलिए बनते हैं और वो लोग रूलर इसलिए बनते हैं क्योंकि वो लोग जो है उसके जो बच्चे हैं वह नोबल फैमिली में जन्म लेते हैं। तो हम लोग इसको भी नॉन डेमोक्रेटिक कर सकते हैं क्या? तो यही बात है, democracy हम लोग कहते हैं democracy जो form of government in which ruler elected by people, ये नहीं हो सकता है। ये होगा लेकिन बहुत कम चांस है। इसको हम लोग इतना ही कह देंगे democracy को तो ये सही नहीं है। तो इसके लिए हम लोग क्या पढ़ेंगे, अब इसके फीचर को भी जानेंगे अच्छे से कि क्या-क्या फीचर पढ़ेंगे और उसके फीचर को समझने के बाद हम लोग पूरा अच्छे से समझ जाएंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक आ, फोटो दिखा रहा है democracy को, यहाँ पे दिखा रहा है this cartoon was drawn when election was held in Iraq with the presence of US and other foreign power. What do you think the cartoon is saying? What is democracy written? अब यहाँ पे ये जो कार्टून है वह इराक का है, ठीक ना। अब यहाँ पे जो democracy जो है ना इराक में, वह यूएस और अदर फॉरेन पावर के मतलब उसके उसके पावर के अनुसार इस को democracy ज़बरदस्ती लाया जा रहा है इराक में। ये ये कार्टून दिखाना चाहता है, समझिए ना। मतलब आपको ज़बरदस्ती democracy आप आ, मतलब आपका कंट्री लगातार आपको democracy लगातार नहीं सॉरी मतलब आपको ज़बरदस्ती आपको democracy बनाना चाहता है, वो भी वो पावर के अनुसार। तो हम लोग इसीलिए हम लोग जो है वह फीचर अब पढ़ेंगे, क्या क्या फीचर है democracy के, और अच्छे से समझेंगे। तो हम लोगों ने पढ़ा democracy is a form of government in which ruler are elected by people. अब रूलर कौन है भाई, अब यहाँ पे हम लोग ये भी जानेंगे रूलर कौन है और कौन सा गवर्नमेंट जो है वह democracy में रहना चाहिए और कौन जो है वह डिसीजन लेगा democracy में, कैसे इलेक्शन होने चाहिए और क्या क्या कंडीशन होने चाहिए इलेक्शन के डेमोक्रेटिक होने के लिए, पीपल कौन होने चाहिए जो कि रूलर को चुनेगा। ये सब बहुत सारे क्वेश्चन हम लोगों के माइंड में आता है। अब आप ये भी क्वेश्चन आएगा कैसे फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होंगे democracy में, अब जो रूलर है वो कैसे democracy में कैसे काम करेंगे, अब सब सब हम लोग के माइंड में क्वेश्चन आता होगा, तो हम लोग जानते हैं। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो कह रहा है मेजर डिसीजन इलेक्टेड लीडर। अब कहने का मतलब है जो डिसीजन जो होगा ना, वह फाइनल जो डिसीजन होगा वह उसी के हाथ में होगा जो जिसको हम लोग इलेक्ट किए हैं। जैसे कि अब हम लोग कुछ एग्जांपल ले लेते जहाँ पे ये रूल, ये बात जो है वह फॉलो नहीं किया जाता। अब पाकिस्तान में, अब पाकिस्तान में और 1919 अक्टूबर 1919 में एक मिलिट्री कूप ने, जिसका नाम था परवेज मुशर्रफ, वो मिलिट्री के सहायता से क्या किया, जो वो खुद को ना चीफ एग्जीक्यूटिव बना दिया। यहाँ पे दिया भी हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे दिया हुआ चीफ एग्जीक्यूटिव घोषित कर लिया। और उसके बाद क्या किया उसने, प्रेसिडेंट, खुद को प्रेसिडेंट घोषित करके पाँच साल का, पाँच साल का प्रेसिडेंट खुद को घोषित कर लिया। और उसने एक रेफरेंडम, रेफरेंडम करवाया कंट्री में अपने प्रेसिडेंट को पाँच साल का बढ़ाने के लिए। अब जो पाकिस्तानी मीडिया जो थी वो भी उसके साथ थी, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन। अब, अब पाकिस्तानी मीडिया को अपने कब्जे में कर लिया था, तो ऐसा तो होना नहीं चाहिए। अब जो सही रहेगा वही, वही दिखाएंगे, तभी तो आ, लोग जागरूक होंगे, वो लोग जानेंगे। लेकिन जो पाकिस्तान की जो मीडिया थी वो भी मिली हुई थी, जो राइट्स थे सब ख़त्म हो गए थे। अब ऐसे में क्या होता है देख सकते हैं, यहाँ पे आगे भी दिया हुआ है। और जो इलेक्शन हुए थे ना वो माल प्रैक्टिसेस और फ्रॉड के तरह, फ्रॉड से हुआ था, मतलब बेईमानी करके, जो बेईमानी करके जनरल मुशर्रफ जो है बेईमानी करके रेफरेंडम को पास करवा दिया और पाँच साल का घोषित कर लिया प्रेसिडेंट को। अब वो खुद को प्रेसिडेंट बना लिया। और जो इलेक्शन जो होते हैं, इलेक्स, इलेक्ट करके हम लोग जो रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं, जो कि लोकसभा राज्यसभा जैसे होते हैं, नेशनल ऑपरेशनल असेंबली, अब उस पर भी उसने क्या क्या कब्जा कर लिया, यहाँ पे देख सकते हैं। नेशनल ऑपरेशनल असेंबली पे भी कब्जा कर लिया। अब मान के चलो कोई भी हम लोग डिसीजन लेते तो उसके लिए मिलिट्री के आदमी को उससे पहले अप्रूवल लेना होगा, तब हम लोग कर सकते हैं। तो ऐसे में डेमोक्रेटिक तो नहीं हुआ ना, क्योंकि जिसको हम चुने हैं उसके हाथ पे तो राइट है नहीं, वो, वो तो डिसीजन ले नहीं रहा है। तो ऐसे में जो democracy का जो है नाम हम लोग नहीं ले सकते, क्योंकि ये डेमोक्रेटिक, democracy हम इसको कहेंगे नहीं। यही, यही एक फर्स्ट फीचर है कि जो democracy होगा उसका जो, जो पावर जो होगा, पावर और पावर वह लोगों के हाथ में होगा। लोग जो है वह अपने इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव को चुनेंगे और उसके पास कुछ पावर आएगी और वही रूल को या या डिसीजन जो है वही लेंगे, ठीक ना। तो ऐसे नहीं होना चाहिए कि पाकिस्तान की तरह और दूसरे भी कंट्री है। चलिए अब सेकेंड पॉइंट पढ़ते हैं। यहाँ पे भी देख सकते हैं in the democracy the final decision, यहाँ पे देख सकते हैं final decision making power must rest in those elected by the people. जो रिप्रेजेंटेटिव हम लोग चुनते हैं उसके हाथ में होना चाहिए, ठीक। अब कह रहा जो इलेक्शन जो होना चाहिए, democracy जो होना चाहिए, उसमें जो इलेक्शन होना चाहिए वो फ्री और फेयर होना चाहिए। और जो भी मान के चलो जो इससे पहले जो लीडर था उसको भी हारने का चांस होना चाहिए। हारेगा तभी तो उसको पता चलेगा ना कि तभी तभी तो वो आगे जाके अच्छा काम करेगा ताकि उसको वोट मिले। तो ऐसा ऐसे बहुत सारे देश में पाया गया है जहाँ पे ऐसा नहीं होता। जैसा कि हम लोग चाइना को देख लेते हैं, इलेक्शन तो होते हैं पार्लियामेंट में, लेकिन जितने भी कैंडिडेट्स जो होते हैं वह चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के होते हैं या तो छोटे एट स्मॉलर एलाइज पार्टी होते हैं, ठीक ना। ऐसे नहीं होना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग पढ़े होंगे, यहाँ पे देख सकते हैं क्वेंगो रेमिनिन डाइबियो डुहाई नेशनल पीपल कांग्रेस है जो है वह उसके पास पूरा पावर होता है और वही प्रेसिडेंट को अपॉइंट करता है। तीन हज़ार मेंबर होते हैं पूरे चाइना में और कुछ आर्मी से भी आते हैं। बिफोर यहाँ पे देख सकते हैं बिफोर इलेक्शन होने से पहले जो है उस कोई भी इलेक्शन में आने से पहले जो चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी है, नेशनल पीपल्स कांग्रेस जो उसका कम्युनिस्ट पार्टी है, वो उससे अप्रूवल लेना पड़ता है या तो, और उसके साथ अगर मान चलो उससे हम अप्रूवल लेंगे तो वो अप्रूवल में क्या रहता है उससे मिलना रहता है। अगर मान के चलो हम उससे मिल गए तो जो अब हम मान चलो हम ही खड़ा हुए तो हम उस हमको उसके अनुसार चलना होगा। तो ऐसा ही चाइना में होता है। और हम लोग कह सकते हैं मैक्सिको में भी टू थाउजेंड दो हज़ार से पहले ऐसा हुआ करता था। अब हम लोग मैक्सिको के बारे में जानते हैं। अब देख सक मैक्सिको में क्या हुआ कि एक इलेक्शन जो है वह प्रति सिक्स साल पे होता है, प्रति छः साल पे इलेक्शन होते हैं मैक्सिको में। लेकिन फिर भी एक मैक्सिको में जो इलेक्शन होते हैं प्रति सिक्स साल पे होता है, हम लोगों ने पढ़े, लेकिन फिर भी जो इलेक्शन में जो जीतता है वह सेम पार्टी रहता है। वो भी बहुत सारे बहुत ज़्यादा सालों से वो एक ही पार्टी जीतते आ रही है, वो है पी आर आई। उल्टा नाम है भाई उसका, हम लोग फुल फॉर्म कहेंगे तो वो उसका नाम है इंस्टीट्यूशनल रिवोल्यूशनरी पार्टी। देखो institutional revolutionary party P R I उल्टा है, देख सकते हैं क्या है, उल्टा नाम रख लिया है और उल्टा काम भी करता है।
P R I P R I का इंस्टीट्यूशनल रिवोल्यूशनरी पार्टी। अब और जो अपोजिशन पार्टी है वह कभी इलेक्शन जीत ही नहीं पाती है। ऐसा थोड़ी ना होता है कि सत्तर सालों में एक भी बार नहीं जीते, ऐसा थोड़ी ना होता है। तो यही अब बात जानते हैं हम लोग क्यों ऐसा हुआ। तो अब जो पी आर आई पार्टी है वह क्या करता है, जो इलेक्शन होता है उसमें जो है जो वोट देने का जो काम होता है, जिस पे वोट हम लोग देते हैं उसको ही चेंज कर देता है। वो क्या करता है, इलेक्शन को जीतने के लिए वो माल प्रैक्टिसेज मतलब गलत काम करता है। मान के चलो हम लोग जो है जिस पे वोट देते हैं उसको चेंज कर देता है। और जो पेरेंट्स होते हैं, अब जितने भी सरकारी कर्मचारी होते हैं उसको क्या करता है, वो सरकारी कर्मचारी को एक जगह बैठा के उसको कहता है कि जितने भी आप जितने भी स्टूडेंट है उसके पेरेंट्स को आप कहिए कि इसको वोट देना, इसको वोट देना, ज़बरदस्ती, और उसको ही वोट देने के लिए। और जो मीडिया होती है वो क्या करती है, अपोजिशन पार्टी को का जो गलत गलत काम होता है उसको दिखाता है, और जो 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 पार्टी बनने वाली है, जो उसको पैसा दिए रहता है उसके बारे में अच्छा अच्छा रिपोर्ट दिखाते हैं। तो ऐसे ही करते करते सत्तर साल तक मात्र एक पी आर आई पार्टी जीतती आ रही थी। तो हम लोग इससे पता चलता है कि दूसरा फीचर जो हम लोग को कहना चाह रहा है वो है जो democracy, जो democracy हम लोग जो देखे हैं वह उसमें जो है वह फ्री और फेयर इलेक्शन होना चाहिए, जो कि हर एक लीडर को या हर एक बंदे को डर रहना चाहिए कि अगले इलेक्शन में हम लोग हार जाएंगे, तभी तो वो लोग अच्छे काम करेंगे और अच्छे से जीतेंगे, ठीक ना। अब अगला अगला टॉपिक देखते हैं। अब जो नेक्स्ट जो टॉपिक है और जो नेक्स्ट फीचर के बारे में बात करने वाले हैं वो है one person one vote and one value, जो कि इंडिया में यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के नाम से भी हम लोग जानते हैं। तो इसमें क्या होता है कि एक आदमी के पास एक वोट और उसका वैल्यू एक ही होना चाहिए, ये रहना चाहिए। जैसे कि हम लोग सऊदी अरबिया में देख सकते हैं, सऊदी अरबिया में 2015 से पहले जो वोमेन था उसको वोट देने का अधिकार नहीं था। अब एस्टोनिया में देख लेते हैं, एस्टोनिया में जो उसके जो खुद के जो सबसे ज़्यादा मेंबर थे, उसके माइनॉरिटी जो आ, लोग थे, जिसमें जिसके पास ज़्यादा मेंबर होते थे, जो कास्ट के पास, उसी के पास रूल करने का या कुछ भी करने का अधिकार होता था। और फिजी में ही देख लेते हैं, फिजी में उसके खुद के देश के अगर जो मेंबर है उसका जो वैल्यू है वह वन होता था, मान के चलिए हम उसका वैल्यू वन ले लेते हैं। और जो दूसरे जो फॉरेन कंट्री के होते थे और वहाँ पे रहने लगते थे, जैसे कि हम लोग कह सकते हैं इंडियन फिजियन, तो उसका वोट जो है वह लेस देन वन होता था। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, सबका वैल्यू सेम होना चाहिए, वैल्यू सबका ये रहना चाहिए। और ये भी एक फीचर हो गया इन ए democracy, यहाँ पे दिया भी हुआ in a democracy each adult citizen must have one vote, one must one value, ठीक ना। अब हम लोग पढ़ते हैं, आगे हम लोग चलते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं at last one man one vote आ ही गया। I like better when I One man and one vote, ठीक ना। अब ये कार्टून हम लोगों को क्या कहना चाहता है देख सकते हैं। अब लोग जो नेक्स्ट फीचर है वो है rule of law and respect for right. अब जिम्बाब्वे में जो इंडिपेंडेंस होने के बाद अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे एक आ, राजा या राजा जैसे हम लोग कह सकते हैं एक पार्टी है, जानो पीएफ जो है वह हमेशा जीतते आ रही थी, ठीक ना। और वो और उस लीडर था उसका रॉबर्ट मुगाबे, उस कंट्री में अपना रूल करता था इंडिपेंडेंस तक। इलेक्शन जो वह लगातार रेगुलरली हो, होता था और जानो पीएफ ही जीतता था हमेशा। अब जब प्रेसिडेंट मुगाबे था वो पॉपुलर तो था, लेकिन उसके कुछ अनफेयर प्रैक्टिसेस के कारण जो लोग जो है उससे हेट करने लगे। अब सालों भर से जो है उसका जो पावर है प्रेसिडेंट का, वो पावर बढ़ाना चाहता था प्रेसिडेंट एंड और उस and make him less accountable. जो उसके अपोजिशन पार्टी थी वह वर्क करते थे और अब मान के चलो कोई कोई रूलर ही है, अगर वह गलत काम करता है तो हम लोग को ऐसे ऐसे काम जिसका कॉन्स्टिट्यूशन में बात नहीं किया गया, जो इलीगल है, गलत काम है, वैसे वैसे हम लोग को रूलर नहीं रखना चाहिए। अब हम लोग चुने हैं उसको संविधान के अनुसार काम करने के लिए, अब वो गलत काम करेगा, जो गलत है उसको सही कर देगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए ना। अंततः उसको 2000 2017 में फोर्स करके उसको हटा ही दिया गया। हम हम लोग इस एग्जांपल से कह सकते हैं डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है वह ये जो उसके पसंद का है वो नहीं करके मान चले वो अगर वो जीत गया तो उस वो उसके अनुसार जो उसको पसंद है उसके अनुसार ना करके जो कॉन्स्टिट्यूशन जो बनाया है, जो रूल है, जो अकाउंटेबिलिटी है और जो पीपुल के का जो पीपुल को जो पसंद है और उसका जो अधिकार है उसको फॉलो करना चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए, जो राइट दिए गए हैं उसके अनुसार उसको चलना चाहिए। जो राइट जो है उससे हम लोग को इससे छीनना नहीं चाहिए, कोई भी रूलर क्यों ना हो। जैसे कि हम लोग देख सकते हैं, देखे भी हैं जो रॉबर्ट मुगाबे के बारे में हम लोग पढ़े, जो जिम्बाब्वे का प्रेसिडेंट था, अड़तीस सालों से वो रूल कर रहा था, अड़तीस सालों से। उसके बीच में उसने बहुत से गलत काम भी किए थे ना, अनडेमोक्रेटिक वे से, जो कि लॉ के कानून के खिलाफ था। यहाँ पे आप लोग एक फिगर देख सकते हैं, इससे आप लोग लगा सकते हैं अंदाज़ा। यहाँ पे एक फिगर में देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है एक लड़का उसको याहू गूगल किसको जैसे ऐप को चलाने से मना कर दिया गया है। अब ये बंदा क्या करता है, याहू गूगल किसको ऐप नहीं चलाता है और जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो है वह देश का, बहुत से ऐसे देश है जिसमें पर्सनल इन्फॉर्मेशन दूसरे देश को या कहीं भी शेयर करना मना है, सख्त कानून वहाँ उस पर लागू किया जाता है।
ये पिक्चर वही दिखाना चाहता है। अब हम लोग समरी definition के बारे में करते हैं। अब हम लोग जो पढ़े थे democracy is a form of government in which ruler are elected by people. हमने ये जाना कि जो यह definition है वह पूरा नहीं है, कुछ हद तक सही है। क्या अब हम लोग जानते हैं कि अब जो रूलर है वह कौन है। रूलर जो है जिसको हम लोग चुनते हैं वो रूलर हुआ, जो कि सारा डिसीजन को लेता है, सारा डिसीजन पे काम करता है। इलेक्शन जो है, अब इलेक्शन क्यों होते हैं? इलेक्शन उस समय क्वेश्चन भी था ना, इलेक्शन क्यों होते हैं और कौन वोट देता है। इलेक्शन जो है वह फ्री और फेयर होना चाहिए, जैसे कि हम लोग फीचर में पढ़े हैं। और पीपल जो है वह अपने को बिना किसी आ, कह सकते हैं अदला बदली के वोट देना चाहिए, फ्री एंड फेयर, जैसा कि हम लोग देखे हैं फ्यूचर में। और जो रूलर होना चाहिए वो भी चेंज होते रहना चाहिए, ताकि जिस जितना अच्छा हो सके उतना अच्छा रूलर जो है परफॉर्म कर सके अपने जो पीपल है उसके अनुरूप। अब यह इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि जो रूलर होगा उसको भी डर बैठा रहेगा और वो गलत काम नहीं करेगा, हारने के डर से वो गलत काम करेगा ही नहीं। जैसा कि हम लोगों ने एक फीचर पढ़ा था कि वन रूल वन पीपल का वन वैल्यू होना चाहिए, वन वोट होना चाहिए, वो भी होना चाहिए, ठीक ना। और जो रूलर होना चाहिए उसको जो रूल्स है कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार और जो सिटीजन का राइट दिया गया है वो सबको फॉलो करते रहना चाहिए। तो हम लोग ये, ये चार पॉइंट पढ़े हैं, इसमें हम लोगों को फिर पाँच नंबर का क्वेश्चन आया तो ये हम चार लाइन लिख देंगे तो हम लोगों को पाँच नंबर मिल जाएगा, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे मिलान करना है। किंग ऑफ भूटान जो है वह फ्यूचर में ये डिक्लेयर किया कि इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव को वो क्या करेगा, एडवाइस देगा। Major decision taken by elected leaders. ऐसे ही आप लोग बना सकते हैं। प्रोग्रेस चेक कर रहा है तो आप खुद से बनाओ। अब कह रहा है why democracy, हम लोगों ने तो पढ़ लिया व्हाट इज democracy, फीचर भी पढ़ लिया। अब हम लोग पढ़ेंगे कि democracy क्यों। तो जितना हम लोग डिटेल में समझा सकते थे हम लोगों ने समझाने की कोशिश की है, और जितने टॉपिक है उसके अनुसार हम लोगों ने समझाने की कोशिश की है। कुछ फिगर भी थे लेकिन फिगर को हम लोगों ने नहीं, नहीं देखा। विश करेंगे कि अंतिम में देखें ताकि अच्छे से आपको अच्छे से समझ में डाउट नहीं है। हम लोग ये जो डिबेट होता है उसको हम लोग नहीं पढ़ते हैं, आप लोग पढ़ लीजिएगा। अब एक यहाँ पे दिया हुआ एग्रीमेंट अगेंस्ट democracy. अब यहाँ पे कन्वर्जन क्या होता है कि दो चार बच्चे होते हैं वो democracy को बेस्ट कहते हैं, कोई कहते हैं कि नहीं ये बेस्ट नहीं है, लीडरशिप आइडियल democracy होना चाहिए।
मतलब अब का डिक्टेटरशिप होना चाहिए, हेरिडिटरी को कोई अच्छा कहता है अब तो, लेकिन जो मान के चलिए हम लोग अभी जो बात कर रहे हैं, जो हम लोग अभी बात कर रहे हैं, ओपिनियन को शेयर करने का हम लोग को अधिकार ही नहीं रहेगा तो हम लोग कैसे शेयर करेंगे। democracy अगर है अभी तभी तो हम लोग ओपिनियन को शेयर कर रहे हैं, हमारा राइट है कि हम लोग राइट टू ओपिनियन है, हम लोग ओपिनियन को शेयर कर सकते हैं। तो उसके बाद क्या होता है कि अब हम लोग देखते हैं कि democracy का क्या-क्या अब निगेटिव एस्पेक्ट है वो हम लोग देखते हैं। अब हर पाँच साल पे तो यहाँ पे हम लोग को कितने पॉइंट दिखाए गए हैं, दो चार छः सिक्स पॉइंट दिखाए गए हैं। तो आप लोग इसमें से पाँच भी लिख सकते हैं, आपको पाँच नंबर में पाँच नंबर पूरा मिल जाएगा। तो आप लोग बेझिझक आराम से सुनिए, गौर से सुनिए, अच्छे से सुनिए, आपको अच्छे से समझ में भी आ जाएगा। अब कह रहा है लीडर जो जो है वो बार बार चेंज होने के कारण पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होता है। अब होता भी है, मान के चलिए कोई लीडर जो है अच्छा काम करने जा रहा था, लेकिन पाँच साल होने के कारण वो हट गया, तो जो उसका काम था वो तो अधूरा छूट गया, लेकिन वो काम तो अच्छा था। ऐसे में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होती है। अब democracy में अब वोट जो हम लोग वोट लेने के कारण बहुत सारे जो जो कंपटीटर है जो वोट लेते हैं वो जो है क्या करते, किसी को रुपया देकर जो है वो वोट को कहते हैं मेरे ही पे वोट देना, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये सब निगेटिव एस्पेक्ट है। और जो जिसको हम लोग रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं, अगर वो हम लोगों से मिलता जुलता नहीं रहता, हम तो हम लोगों को जो डाउट होते हैं, डाउट नहीं, हम लोग जो परेशानी होते रहते हैं गाँव में या शहर में ही रहते हैं, तो जो परेशानी होती है उसके पास नहीं जा पाते, तो जो लीडर जो है वो अच्छे से आ, क्या कह सकते हैं, हम लोग कह सकते हैं कि अच्छे से वो लोग हम लोग का प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाते हैं। और जो गरीब आदमी होते हैं, जो जो अनएडुकेटेड होते हैं, वो नहीं जानते हैं कि कौन सा जो लीडर है वह सही है, और वो लोग जो है अच्छे से डिसाइड नहीं कर पाते हैं। यही निगेटिव एस्पेक्ट्स हैं। अब democracy lead to corruption for it is based on electoral competition. जब फ्री और फेयर नहीं हुआ तो आ, कह सकते हैं कि फ्री फेयर नहीं होने के, फ्री और फेयर नहीं होने के कारण जो है बहुत आदमी वोट अच्छे से लीडर को नहीं कर पाता है, ठीक ना। अब क्या कर रहा है यहाँ पे, अब हम लोग देखते हैं आर्गुमेंट फॉर democracy. अब इसके जो पॉजिटिव एस्पेक्ट है वो हम लोग देखते हैं। अब चाइना में फेमाइन आया था 1958 से 1961 में, जिसमें बहुत सारे लोग मर गए थे। तीन थ्री करोड़ पीपल जो है वह इस फेमाइन से मर गए थे। इंडिया जो है वह, इंडिया का जो इकोनॉमिक कंडीशन था चाइना से तो अच्छा नहीं था, लेकिन इंडिया जो है वह चाइना के मुकाबले कम फेमाइन हुआ है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि वहाँ के जो जो गवर्नमेंट, जो हम लोग जैसा पढ़ा है गवर्नमेंट, वो लोग जो है वह जो हम लोग कह सकते हैं ना मीडिया मीडिया को वो लोग जो ना फ्री नहीं रखे हैं। जैसे कि इंडिया में जो मीडिया है वो फ्री है कि कोई भी इंफॉर्मेशन को वो शेयर कर सकता है। अब ये कोरोना वायरस है, कोरोना वायरस हुआ, अब इंडिया के जो लोग हैं वह टेलीविज़न देखते हैं, मोबाइल चलाते हैं, सोशल नेटवर्किंग से जुड़े रहते हैं, कोई भी इंफॉर्मेशन को जल्दी से जल्दी शेयर करके और सभी आदमी के पास पहुँच जाता है। लेकिन जो चाइना में क्या होता है, उसमें जो है वह चाइना में जो मीडिया है उसको फ्री नहीं किया गया है, तो वहाँ के इन्फॉर्मेशन कैसे शेयर होगा? इसीलिए वहाँ के जो मीडिया फ्री नहीं होने के कारण बहुत सारे लोग मर गए थे। इससे हम लोग कह सकते हैं कि डेमोक्रेटिक जो गवर्नमेंट है वो ज़्यादा अकाउंटेबल है कोई भी गवर्नमेंट से, और जो नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है वह वह पीपुल के अनुसार चलता ही नहीं है। नॉन डेमोक्रेटिक में ये सब डिपेंड रहता है पीपुल के विशेष पे। अगर पीपुल अगर चाहे तो वो नॉन डेमोक्रेटिक को रिवोल्यूशन करके चेंज भी कर सकता है। क्या अब अगर चाहे लोग तब रूलर पर भी डिपेंड करता है कि जो लोगों का जो विशेष है उसको पूरा करे या नहीं करे। लेकिन जो ये हम लोग जो बात कर रहे हैं रूलर को आ, मन करे तब, ये नॉन डेमोक्रेटिक का हो गया। लेकिन जो डेमोक्रेस डेमोक्रेटिक में जो रूलर जो पीपुल जो चाहते हैं वही होता है। जैसे कि इंडिया में हम लोग देख सकते हैं, इंडिया में क्या होता है, जो रूलर जो है हम लोग कह सकते हैं जो रूलर है उसको हम लोगों ने चुना, रिप्रेजेंट किया, तो रूलर को हम लोगों ने रिप्रेजेंट किया है, तो ऐसे रिप्रेजेंट कर क्या होगा, जो काम करेगा वो मेरे अनुसार करेगा। तो यही है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का खासियत। हम लोग सेकेंड टॉपिक पे आते हैं। अब पॉजिटिव एस्पेक्ट का फर्स्ट हम लोग देख लिए, अब हम लोग सेकेंड पे आते हैं। अब डेमोक्रेटिक में क्या होता है, democracy जो है वह डिसीजन मेकिंग, डिसीजन लेने में, कोई भी डिसीजन लेने में डेमोक्रेटिक है तो, तो हम लोगों को वो अच्छा और एकदम बहुत ही बेहतर बना के देता है। जैसे कि हम लोग देख देखते हैं इंडिया में, या इंडिया democracy डेमोक्रेटिक है, तो जो लोग जो है हम लोग जिसको चुनते हैं वो और अपोजिशन पार्टी सब क्या करते हैं, एक जगह बैठकर जो उसमें जो बेस्ट जो बेस्ट सबसे बेस्ट जो डिस्कशन होता है, सब लोग मीटिंग करके जो बेस्ट डिस्कशन जो डिस्कस करके हम लोग को जो बेस्ट निष्कर्ष निकलता है उसको इंडिया में लगाया जाता है, ठीक ना। मतलब लोगों को मीटिंग करके डिस्कशन करके बहुत लोगों को बैठा के सम, उसको समझाया जाता है कि ऐसे ऐसे होता है और उसके बाद लग, लागू किया जाता है, ठीक है ना। हम लोग कह सकते हैं कि democracy में हम लोग डिफरेंसेस और कॉन्फ्लिक्ट जो लड़ाई होती है उस, उसको हम लोग नहीं कर सकते हैं।
जो लोग जो है ना, लोग वह बाउंड बंधे रहते हैं। अब मान चलो कोई अब हम लोग डिस्क्रिमिनेशन करेंगे तो हम लोगों को और कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार हम लोगों को ये डिस्क्रिमिनेशन का भेदभाव ये सब नहीं करना है, तो हम लोग को जेल भी हो सकता है। तो democracy से क्या होगा कि किसी को भी सुपीरियर और इन्फीरियर नहीं दिया दिखाया जा सकता है। कोई भी एक देश है उसमें बहुत सारे डिफरेंट तरह के लोग रहते हैं, बहुत सारे रीजन होते हैं, वो लोग बहुत बहुत लैंग्वेज बोलते हैं, अलग अलग डिफरेंट मतलब बहुत काम अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट काम करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कास्ट के होते हैं। लेकिन जो ये जो democracy ही एक ऐसा चीज़ है जो कि सभी लोगों को एक दूसरे से मिलने के लिए मजबूर कर देते हैं। democracy में कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया, अब उसके अनुसार तो चलना ही पड़ेगा, नहीं कि चलेंगे तो हम लोग को कि हम लोग को पुलिस पकड़ कर ले जा सकती है अगर हम लोग उसके अनुसार नहीं चले तो। तो एक democracy का ये भी एक बहुत ही खास चीज़ है। तो पॉजिटिव एस्पेक्ट में आप लोग ये भी लिख सकते हैं। अब देख सकते हैं, अब हम लोग फोर्थ पे आते हैं। तो आपको पाँच नंबर लाने के लिए आप लोगों को ये सब लिखना होगा। अब कोई भी सिटीजन है, ठीक ना, अब डेमोक्रेटिक में कोई भी रूलर अगर गलत काम करता है तो उसके जो अपोजिशन पार्टी हो उसका विरोध करते हैं। तो इससे क्या होता है, जो गलत काम करने वाला जो लोग है वो भी डरता रहता है, ठीक ना, और वो जो है वह जितना अच्छा काम करेगा वो मीडिया जो है वह उसको इतना इन्फॉर्मेशन जो है शेयर करेगी एक दूसरे से यहाँ से वहाँ। जो democracy है उस democracy में अगर पुअरेस्ट और लीस्ट एडुकेटेड जो है वह सबको सेम स्टेटस में देखती है, न किसी को जो सुपीरियर मानती है न किसी को इन्फीरियर मानती है। जो रिच लोग जो है वह रिच रहे तो या पुअर है तो पुअर रहे तो सबको है वह एक ही मानती है, ठीक ना। अगर वो कोई गलत काम करती है तो जैसा कि हम लोगों को बताया अपोजिशन उसका विरोध करती है। तो यहाँ पे फाइनली यहाँ पे लिखा भी हुआ है is democracy is better than other form of government. तो अब अब हम लोग बात करते हैं democracy. अब मान चलो कोई हम डिक्टेटरशिप है, डिक्टेटरशिप में या हेरिडिटरी किंग है, अगर वो गलत काम करता है तो उसको आ, सज़ा तो कोई देता नहीं है, लोग थोड़ी ना सज़ा देगा। लेकिन जो डेमोक्रेसी democracy में जो रूलर होते हैं वो डरते रहते हैं कोई भी गलत काम करने से। तो हम लोग कह सकते हैं जो बेस्ट, सबसे बेस्ट अदर जो दूसरे जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट उससे democracy बेस्ट है। तो आपको मिल चुके हैं चार नंबर। तो आप हम लोग पढ़ते हैं one point four broader meaning of democracy. इसका कहने का मतलब हम लोग पूरे अच्छे से democracy का क्या मीनिंग होता है वो हम लोग अब जानेंगे। यहाँ पे बताया गया फेमस कार्टून है आर के लक्ष्मण। मतलब ये जो है ना आर के लक्ष्मण एक हम लोग कह सकते हैं एक एन सी आर टी में जितने भी बुक है, जितने एन सी आर टी के बुक है उसमें आर के लक्ष्मण का ही कार्टून रहता है। बहुत ही अच्छे और बहुत ही नेक दिल वाले हैं।
क्या उन्होंने ये फिगर बनाया है, देख सकते हैं फिफ्टी इंडिपेंडेंस के बाद यहाँ एक फ्लावर लिए हुए है बंदा। Unity, democracy, secularism, equality, industrial growth, economic progress, देख सकते हैं फिगर में। तो हम लोग पहले ब्रॉडर मीनिंग ऑफ democracy, अब यहाँ पे हम लोग को कितने टॉपिक पढ़ने हैं वो नहीं, बस हम लोग इसमें हम लोग टॉपिक वाइज नहीं लिखते हुए एक ही लाइन में हम लोग पूरा लिखेंगे, क्योंकि ये हम लोग को पूरा अच्छे से एक ही लाइन में समझ जाए में आ जाएगा। वैसे तो हम लोग इस बुक में पूरा अच्छे से democracy के बारे में पढ़े हैं, फीचर उसके बारे में क्या क्या है वो हम लोग पढ़े हैं। तो आज के समय में जो रिप्रेजेंटेटिव democracy है वह कॉमन है लार्ज पॉपुलेशन में, क्योंकि अब कोई भी डाउट हो या कोई भी सोल्यूशन निकालना रहे तो हम लोग पूरे आदमी एक सौ, अभी इंडिया है 145 करोड़ अब होगा तो सारा आदमी एक जगह इकट्ठा थोड़ी ना, सब अपना काम छोड़कर थोड़ी ना आएगा। तो क्या होगा, तो पहले आ, वो क्या करते हैं लोग जो है वो एक लीडर को चुन लेते हैं, वो अपना डिसीजन लेता है, हर जगह से एक लीडर को चुन लिया जाता है और वो डिसीजन लेता है। डिसीजन अब इत, इतना ज़्यादा पॉपुलेशन में थोड़ी तो वही ले ही सकता है, यही एक काम ही रह गया। अब जो डिसीजन जो है वह लीडर लेता है। लेकिन मॉडर्न democracy में अभी के जो लीडर हैं, जैसे कि हम लोग लीडर के बात किए हैं, अब लीडर भी होते हैं वो बहुत जगह के होते हैं। अब हम लोग लीडर हम लोग को हम लोग मुखिया मुखिया को चुने, अब मुखिया अब उससे भी ऊपर होता है एमएलए सिटी सब में, एमएलए से ऊपर अब सीएम, पीएम, प्रेसिडेंट, ये सब सब एक सबको चुना गया है, रिप्रेजेंट किया गया है उसके काम के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार काम करने के लिए। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि अभी के मॉडर्न democracy में पावर जो है वह डिस्ट्रीब्यूटेड है, सभी के पास इक्वल इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है पावर का, ताकि कोई भी जो है वह गलत यूज नहीं कर सके पावर का। अच्छे से हम लोग को पूरा पढ़ने के बाद हम लोग को ये पता भी चल गया होगा कि जितने अभी तक कंट्री है उसके किसी के पास परफेक्ट democracy नहीं है, सब में कुछ अवगुण जरूर है, क्योंकि हर एक चीज़ में गुण और अवगुण जरूर ही होते हैं। अब हम लोग इस कंडीशन को, जितने कंडीशन हम लोग ने फीचर पढ़े हैं चैप्टर में, इससे पढ़ने के बाद हम लोग को ये पता चल ही गया कि कोई भी कंट्री जो है परफेक्ट नहीं है, चाहे वो मोनार्की हो, डिक्टेटरशिप हो या वन पार्टी सिस्टम हो चाइना का। सक्सेस जो है वह democracy नहीं है। और सक्सेस तभी होगा democracy जब एक्टिव पार्टिसिपेशन होगा। मतलब कहने का मतलब होगा जितने भी जो लोग हैं जो वोट देते हैं वह सब जागरूक होंगे, वो लोग पढ़े लिखे होंगे, पढ़े लिखे होंगे, जानते होंगे कि कौन से लीडर अच्छे होंगे। और ये तो हम लोग जानते ही होंगे कि बहुत से ऐसे लीडर जो है वह अनपढ़ है, सिर्फ ट्वेंटी फाइव ईयर हम लोगों ने एट में पढ़ा भी होगा कि क्या क्या चाहिए एक प्रेसिडेंट बनने के लिए, प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए, C M C M P M कुछ ही बनने के लिए, लेकिन एडुकेटेड उतना होना ज़रूरी नहीं है, यही बात है। तो लेकिन उसके लिए लीडर, अगर हम लोग को देश को अच्छे से चलाना होगा तो उसके लिए एक बहुत ही पढ़े लिखे एडुकेटेड और एक अच्छे व्यक्ति को हम लोग को चुनना होगा। democracy तभी हम लोग को संभव है, अच्छे से हम लोग तभी डेमोक्रेटिक रह सकते हैं। पढ़ा लिखा इंसान ही देश को आगे तक ले जा सकता है। मुझे लगता है कि मैंने सारा टॉपिक को बता दिया। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे, मैंने तो सिर्फ टॉपिक पढ़ाया, तो आप उसके अनुसार आप लोग पढ़ सकते हैं। मैं आप बोलोगे कमेंट में तो मैं इसका स्क्रीनशॉट भी लेकर या स्क्रीनशॉट छोड़ो, मैं ना इसका पीडीएफ बना के आप लोगों को डाल दूंगा। नहीं तो मैं ट्राई करूंगा कि जो मैंने बोला उसके बीच में ही इस फोटो को डाल दूँ, क्योंकि मैंने अधिकतर जो है वह इसमें लिख दिया हुआ इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट चीज़। तो वीडियो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, पूरा देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबाना ना भूलना, ताकि आपको हर नोटिफिकेशन मिलती रहे। बाय फ्रेंड्स। भाई कमेंट तो कर देना यार, दिल से बुरा लगता है अगर आप लोग कमेंट नहीं करते भाई। तो ऐश करो, मेरे साथ पढ़ते रहो।